आज का हमारा कार्वा उत्तराखन की राजधानी देहरादून की हसीन वादियों में स्थित एक उनिवसिटी जा पहुची है ग्राफिक एरा हिल युनिवर्सिटी देहरादून उत्तरक यह एक स्टेट रेकिनाइजड युनिवर्सिटी है जिसकी स्थापना 2011 में ग्राफिक एरा एडुकेशनल सोसाइटी के द्वारा की गई थी इस युनिवर्सिटी से लगभग 5500 स्टूडेंस मल्टी डिसप्लिनरी पफियरेंज पसुख कर रहे हैं ग्राफिक एरा हिल युनिवर्सिटी के पास 2 कैमपसेश हैं पहला देहरादून में है जिसका रिविविव हम लोग आज करेंगे और दूसरा भीमतल में स्थित है जिसका रिविविव हम लोग अगले वीडियो में इसी हफ्ते करेंगे तो और चलिए Graphic ERA Hill University देहरादून का detailed analysis स्टार्ट करते हैं। Graphic ERA Hill University देहरादून से सबसे करीब railway station है देहरादून railway station जो लगभग 7.5 km दूर है। और देहरादून airport सबसे सामने airport है जो लगभग 31 km की दूरी पर है। आज का review शुरू करने से पहले हम लोग Graphic ERA Deemed University और Graphic ERA Hill University में कुछ difference देखेंगे, जिससे आगे आपको वीडियो अच्छी तरह से समझ में आएगा। Graphic ERA Educational Society के टू युनिवरसिटी इस Graphic ERA Deemed University और Graphic ERA Hill University है। और इसमें Graphic ERA Hill University का भी two campuses देहरादून और भीमटाल में स्थित हैं। लास्ट में आप दोनों युनिवरसिटी के कुछ major differences को screen पर देख सकते हैं। जहां Graphic ERA Deemed University Centrally Recognized University हैं, वहीं दूसरी और Graphic ERA Hill University State Recognized University हैं। बाकी differences को भी आप screen पर देख सकते हैं। आज के review में हम लोग इस college के fee structure, scholarship facilities, placements, hostel and mess के साथ ही कुछ और important topic को discuss करेंगे। Courses Graphic ERA में आप Multidisciplinary Courses को select कर सकते हैं। आप सभी Courses के नाम screen पर देख सकते हैं। आगे सभी Courses का fee structure को दिखाया जाएगा। Facilities इस university के पास एक बड़ा सा cafeteria है जहां पर बहुत तरह की food items उपलब्ध हैं। एक बड़ा सा auditorium जिसकी तस्वीरे अभी screen पर देख सकते हैं। Well-designed lecture halls, seminar halls के साथ multiple labs जहां पर बहुत सारी modern equipments मौझूद हैं। इस university के main building को MP theater की तरह बनाया गया है। जहां पर बड़े बड़े कार्यक्रमों को आयोजित कराय जाते हैं। इस university के पास computer labs के साथ ही साथ एक छोटा सा Mac lab भी मौझूद है। आप सभी clipsers को इस screen पर देख सकते हैं। अब placement report की बारी। University के official website में दोनों university के तीनों campuses का report मिला कर दिया हुआ हैं। जिसमें graphic era hill university के दोनों campus देहरादून और भीमतल और graphic era deemed university देहरादून शामिल है। Reports के मुताबिक session 2020-21 में सभी streams में 2400 students 200 companyों में अब तक placed हो चुके हैं। With an average package of 5.38 lakhs per annum, and highest package is 43.95 lakhs per annum। Screen पर आप साल 2021, 2020 और 2019 के कुछ students के decent packages को देख सकते हैं। कुछ top recruiters की list आप screen पर देख सकते हैं जो graphic era के campus को विजिट करते आए हैं। Graphist Graphic era hill university का annual fest है, जिसका रंगा-रंग आयो जन graphic era deemed university के campus में कराया जाता है। Fees structure और girls students को 10% का scholarship प्रोवाइड करते हैं, और इसके अलावा JE means और board के marks के basis पर भी students को scholarship प्रोवाइड कर आया जाता है। Hostel & Mess इस university के कुछ hostel campus के अंदर तो कुछ campus के बाहर में स्थित हैं। आप सभी hostel की list screen पर देख सकते हैं। इनमे graphic era deemed university के भी hostels शामिल है। Hostel Fees में mess charges भी include हैं। Pros and Cons पहले pros पहला, यह एक famous private university है उत्तराखंड में। दूसरा, इस college का fests बहुत शानदार होता है, इसमें बड़े बड़े celebrity शामिल होते हैं। तीसरा, यह college उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में स्थित हैं जिससे आपको सभी तरह की facility college के आसपास मिल जाएगी। अब कौन्स। पहला, यह university sports में थोड़ा सा पीछे हैं। दूसरा, placements कुछ खास नहीं है। तीसरा, इस college में dress code है जो आजकल थोड़ा सा ठीक नहीं है। तो आज के लिए इतना ही ऐसे ही college review को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दूसरा, जारे चैनल को सब्सक्राइब के लिए थे जाजके लेगे हैं।